कुछ भी ना लूंगी। आरे दिला दूंगा पहन। किशोर को पूरी रात नीन नहीं आती। उसके दिमाग में बस ये चल रहा था कि उसकी माली हालत इतनी बिगड़ चुकी है अब वो सोने का हार कहां से लाएगा। अगले दिन किशोर सुबह सुबह घर से ये बोलकर निकल गया कि पिद्धी मैं गाउं से बाहर जा रहा हूँ, कुछ दिन घर नहीं आऊंगा। किशोर ने अपने काम के साथ साथ फेरी में कपड़े बेचने भी शुरू कर दिये जिससे वो ज्यादा से ज्यादा पैसे कमा सके। रात में वो एक बेल्डिंग की चौकेदारी भी कने लगा। अपने काम से थोड़ा बहुत समय निकाल कर बस कुछ घंटे की नेंद ले पाता था। और कब वो कुछ दिन एक महिने में बदल गए और रक्षा बंधन भी आ गया पता ही नहीं चला। लिकिन किशोर अभी तक घर वापस नहीं लोटा। जहां वो काम करता था पिद्दी के नाम का गुल्लक रखा हुआ था। किशोर ने उस गुल्लक को फोड़ा और सारे पैसे इकटा करके एक सोने का हार खरीद लिया। घर में पिद्दी किशोर का इंदिजार कर रही थी। तब ही किशोर आता है। कैटो राखी बांदियों। किशोर को अपने महंगे महंगे शौक गिना कर उससे पैसे मांगा करती थी। किशोर कुछ पैसे देना मुझे पारलर जाना है। किशोर बिना कुछ बोले उससे पैसे दे देता। ये क्या? पान्सो? आरे इतने में तो मुझे पारलर में एंट्री मिलेगी बस. अच्छा, देता हो ना ज्यादा. पर कैसे भाई हो? अपनी बहन के लिए इतना भी नहीं कर सकते. किशोर ने जेव से दोहजार का नोट निकाला और उसे दे दिया. किशोर गरीबी में रह लेता था, लेकिन अपनी बहन को कभी कोई कमी नहीं होने देता था. बेटा, पिद्दी तुमारी बहन है. उसे कभी किसी चीज़ की कमी मत होने देना और उसका ध्यान रखना. क्योंकि भाई का फर्ज होता है अपनी बहन का ध्यान रखना. किशोर ने मा की कही ये बात हमेशा के लिए याद कर ली थी. शायद मा की इसी बात की वज़े से किशोर पिद्दी की हर जिद पूरी करता चला आ रहा था. किशोर, आज मैं अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने जा रही हूँ, मुझे कुछ पैसे दो ना? किशोर पिद्दी को समझाता है, लेकिन पिद्दी नाराज होकर चली गई, और अपने कमरे में सुबख सुबख कर रोने लगी. किशोर अपनी जेब से कुछ पैसे निकालता है और पिद्दी को दी देता है. किशोर खुद कभी अच्छे कपड़े नहीं पैंता, लेकिन पिद्दी को राजकुमारी की तरह रखता. पिद्दी के जाने के बाद किशोर अपने काम पर निकल गया. एक तरफ पिद्दी अपने दोस्तों के साथ मस्ती कर रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ किशोर पैसे कमाने के लिए कड़ी मेहनत कर रहा था. कुछ और दिन ऐसे ही बीद गये. एक दिन पिद्दी एक लड़के को लेकर घर आई और उसे किशोर से मिलवाया. किशोर, मुझे इस लड़के से शादी कनी है. लेकिन इनके मम्मी पापा बोल रहे हैं कि उनको दहज में एक कार चाहिए. तब ही वो मेरा और पंकज का रिष्था कबूल करेंगे. लेकिन बेहन, कार खरिदना कोई सबजी खरिदने के बराबर तो नहीं है. अरे, कैसे भाई हो तुम? अपनी बेहन के लिए इतना नहीं कर सकते. देखो, मैं ज्यादा इंतजार नहीं कर सकती. तुम्हें एक साल में मेरे लिए कार खरिदनी ही होगी. अच्छा, पंकज, एक काम करो. कल तुम अपने माता-पिता को घर बुला लो. मैं उनसे तुम्हारे और पिद्दी के रिष्टे की बात कर लेता हूँ. अगले दिन, किशोर की छोटी से घर में पंकज और उसकी माता-पिता आते हैं. बेटा, तुम्हारी बेहन ने हमारी शर्ट बता ही दी होगी. जी. बेटा, तुम तो इतने छोटे घर में रहते हो. दहज कहां से लाओगे? मैं अपनी बेहन की खुशी के लिए सब कुछ कर सकता हूँ. पंकज और पिद्दी का रिष्टा तै हो जाता है. किशोर अब अपनी क्षमता से चार गुना ज्यादा काम करने लगता है. सुबस अपकी घरों में न्यूस पेपर फेगता, दिन में मजदूरी करता और रात में चौकिदारी करता. खुब मैनत करके किशोर ने अपनी बेहन की शादी के लिए पैसे जुटा लिए. उस ते अपनी बेहन के लिए कार खरिद ली. जब वो पिद्दी के सिसुराल वालों से मिलने गया, तो उन्होंने किशोर से और पैसों की मांग की. इस बार किशोर हार चुका था. पिद्दी, पिद्दी माफ करना मैं तुम्हारी शादी उस लड़के से नहीं कर सकता. वो लालची लोग है, उन्हें सिर्फ पैसों से मतलब है. देखो किशोर, मैं पंकज से ही शादी करूँगी. क्योंकि पिद्दी ने तो किशोर की बात नम मानने की जैसे कसम खा रखी थी. किशोर ने पंकज को घर बुलाया. पंकज, तुम अपने माता पिता को समझाते क्यों नहीं हो? भाईया, वो हमारी शादी के लिए मान गए, मेरे लिए तो यही बहुत बड़ी बात है. हम एक काम कर सकते हैं, दहज की रकम में से कुछ पैसे मैं आपको दे देता हूँ. अरे, लेकिन समाज वाले क्या कहेंगे? अरे, जब दुनिया को पता चलेगा तब ना. अच्छा, कुछ पैसे मैं अपने मालिक से कर्ज में ले लेता हूँ. कुछ पैसे पंकज देता है, कुछ वो कर्जा लेता है. और अपनी उम्र भर की कमाई, वो अपनी बेहन की शादी में लगा देता है. आखिर में पंकज और पिद्दी की शादी हो जाती है. पिद्दी की विदाय के बाद, किशुर बिलकुल अकेला पड़ जाता है. अब उसका कमाने में भी मन नहीं लगता. उधारी वाले रोज घर में आकर बैट जाते हैं. अरा किशुर, अब तो पिद्दी की सादी को पात साल हो गए. अब तो हमारा पईसा लोटा दो. चाचा, पिद्दी के जाने के बाद किसी भी काम में मन नहीं लगता. अरा तो हमारा पईसा कैसे वापस मिलेगा? जी, कुछ करता हूँ मैं. किशुर के उपर बहुत सा कर्जा चड़ गया था. इसलिए उसने तैय किया कि वो ये घर बेच कर सबके पैसे लोटा देगा. अगली सुबर शहर की किसी साहुकार को उसने अपना घर बेच दिया और सबके पैसे लोटा के वो गाउं छोड़ कर चला गया.